हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग? दिवाली नज़दीक आ रही है और दिवाली के लिए अलग अलग व्यंजन बनाने की तैयारी चालू हो जाती है। तो आज हम दिवाली स्पेशल chakli की रेसिपी देखेंगे। इसमें चावल और दाल का नाप कितना लेना है जिससे आपकी chakli परफेक्ट बनेगी, आटा हमें कैसा गूंदना है ताकि chakli फ्राई करते वक्त ये टूटे नहीं और खस्ता, कम तेल पीने वाली, कांटे वाली chakli की रेसिपी आज हम देखेंगे। और लंबे समय तक आप ये जो chakli है इसे स्टोर कर सकते हैं और एंजॉय कर सकते हैं। और ये ट्रेडिशनल परफेक्ट नाप के साथ जो आटा हमने लिया है, पानी जितना लेना है, मोइन कितना लेना है, उसे ये आटा हमारा परफेक्ट बनता है खस्ता और करारी chakli बनने के लिए। और दाल और चावल जो है, जो हम भुनने वाले हैं, भुनने के बाद ये एकदम हल्की खस्ता और करकरी हमारी ये chakli बनती है। मैं doctor Cecilia, welcome to dr Akka's kitchen. तो chakli बनाने के लिए पहले जो आटा हमें बनाना है उसके लिए यहाँ पे कुछ धान लेने हैं हमें। पहले तो चावल लिया है मैंने, ये चार कटोरी चावल है। इसको अच्छी तरह से धो लेना है पहले चावल को, क्योंकि उसमें हम दवा लगा के रखते हैं। और दो कटोरी चने की दाल लिए हैं, इसको मैंने सिर्फ गीले कपड़े से पोंछ लिया है। ये मूंग की दाल है, एक कटोरी लिए हैं। उड़द की दाल है, वो भी एक कटोरी, आधी कटोरी पोहा लिया है और आधी कटोरी मैंने साबूदाना लिया है। चावल को पहले धो के अच्छी तरह से सूखने को हम रख देंगे, तब तक बाकी के जो चीज़ें हैं उन्हें हम भून लेंगे। एक कढ़ाई ली है मैंने, कढ़ाई में ये चने की दाल जो है इसे अच्छी तरह से हमें भून लेना है। हमें ज़्यादा इसको ब्राउन करना नहीं है चने की दाल को, सिर्फ इसके गर्म ही कर लेना है और खुशबू आने तक इसे अच्छी तरह से हमें भून लेना है। भूनने से जो ये दाल और चावल जो हम लेते हैं ये सब चीज़ें हमारे एकदम हल्के हो जाते हैं, आटा हमारा अच्छी तरह से पीस के आता है और chakli जो है हमारी ये अच्छी खस्ता करकरी ये chakli हमारी बनती है। चने चने की दाल के बाद इसमें मूंग दाल और उड़द दाल दोनों को जो है ये साथ में ही मैं भून लूँगी, क्योंकि इन दोनों दालों को जो है ज़्यादा टाइम लगता नहीं है भूनने में।
अच्छी तरह से इसे हम गरम कर लेंगे। अच्छी खुशबू आ रही है दालों की। ये देखिए अभी ये दोनों उड़द और मूंग की दाल भी हमारी अच्छी तरह से भून चुकी है। अभी पोहा को हम भून लेंगे। पोहा को अच्छी तरह से करकरा होने तक हमें भून लेना है। ज़्यादा इसे ब्राउन करना नहीं है, नहीं तो आटा जो हमारा पीस के आता है वो ज़्यादा ब्राउन हो जाता है। ये पोहा भी हमारा भी अच्छी तरह से भून चुका है, इसे भी निकाल लेते हैं। अभी साबूदाना को हमें भून लेना है अच्छी तरह से, जब तक ये साबूदाना हमारा सख्त नहीं हो जाता। इसे ज़्यादा हमें ब्राउन नहीं करना है। थोड़ा सा खड़का जो आवाज़ आती है साबूदाने की, तब तक हमें साबूदाने को अच्छी तरह से हल्का होने तक साबूदाने को हमें अभी भून लेना है। साबूदाने के बाद इसमें अभी हमें सूखा धनिया तीन टेबलस्पून, अच्छी तरह से धनिया को भी हम भून लेंगे। धनिया के साथ में भी हमें जीरा डालना है दो चम्मच, और जीरे के साथ में हमें अजवाइन भी डालना है, ये तीन टेबलस्पून अजवाइन। ये तीनों चीज़ों से जो है chakli को एक अच्छी टेस्ट आती है। जब तक एक जब तक इसे एक अच्छी खुशबू आती नहीं तब तक इसे हमें भून लेना है। अभी ये सब चीज़ें हमारी भून चुके हैं, चावल भी हमारे सूख गए हैं और चावल को भी अच्छी तरह से हमें भून लेना है। ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है चावल को, हमें सिर्फ गर्म होने तक ही हमें चावल को अच्छी तरह से भून लेना है। ये जो हम चीज़ें सब भून रहे हैं कम फ्लेम पे, इन्हें हमें भून लेना है। चावल का कलर भी धीरे धीरे ये चेंज होते जाता है और ये चावल भी हमारे अच्छी तरह से ये कड़क हो जाते हैं। ये देखिए चावल भी हमारे जो है भून चुके हैं। अभी इन सब चीज़ों को हमें एक प्लेट में निकाल के ठंडा होने तक तो हमें रख देना है और ये सब चीज़ों को हमें साथ में मिक्स कर लेना है और चक्की में इसको पीस के लाना है। अच्छी तरह चक्की वाले को हमें बोलना है कि गेहूँ और ज्वार पे इसे पीसना नहीं है। Chakli बनाने से पहले सब तैयारी हमें पहले कर लेनी चाहिए। ये chakli का स्टेनलेस स्टील का मेरे पास मशीन है, इससे आसानी हो जाती है chakli बनाने में। तो पहले ये जो मशीन है इसको पहले हमें ग्रीस कर लेना है ऑयल से, अंदर से उसकी चकती को, यानी जो आटा हम इसमें डालेंगे तो ज़्यादा उसको चिपकेगा नहीं और आसानी से ये जो है हमारी chakli बनेगी। पूरे अंदर से हमें ऑयल लगा लेना है। साइड से भी इसे नीचे का जो पोर्शन रहता है इसको भी हमें ऑयल लगा लेना है। ये ऊपर का पोर्शन भी हमें ऐसे ऑयल से ग्रीस कर लेना है, यानी आटा ज़्यादा इसको चिपकता नहीं है और chakli जो है हमारे आसानी से ये बन जाती है और आटा भी हमारा जो है ये वेस्ट होता नहीं है। और ये जो चकती रहती है इसका एक ऊपर का भाग रहता है और नीचे का भाग रहता है। तो ये जो ये ऐसी उसको डालनी है, यानी जो कांटे जो निकलते हैं chakli के, ये इससे ये कांटे अच्छे बनते हैं। तो ये भी आटा हमारा पीस के आया है। इतने नाप में मैंने जो बताया उससे ये दो किलो आटा बना है। अभी इसमें से मैं सिर्फ तीन कप नहीं तो तीन कटोरी आटा लेके मैं आपको chakli दिखाऊंगी। तो ये तीन कप मैंने यहाँ पे आटा लिया है। और मसाले जो अभी हमें लेने हैं इसके लिए यहाँ पे एक चम्मच मैंने लाल मिर्ची पाउडर लिया है, नमक टेस्ट के हिसाब से, और ये मैं सौंफ पाउडर हमेशा डालती हूँ एक टीस्पून, इससे टेस्ट बहुत अच्छी आती है chakli को। अजवाइन दो टीस्पून, लाल मिर्ची पाउडर है एक डेढ़ टीस्पून, आपके चॉइस के हिसाब से आपको जैसे तीखा चाहिए आप डाल सकते हैं। और ये तिल है, सफ़ेद तिल, ये तीन बड़े टेबलस्पून ये chakli के आटे में जाएंगे। तो एक बड़ी कढ़ाई ली है मैंने, उसमें अभी तीन कप हमने आटा लिया है, तो तीन कप हम पानी लेंगे। ये परफेक्ट नाप है chakli का आटा बनाने के लिए। और पानी को जो है अभी अच्छी तरह से हम गर्म होने को रख देंगे और एक उबाल आने देंगे उसको। ये देखिए अभी पानी को अभी उबाल आ चुका है। अभी पानी में जो है हमें पहले नमक डाल देना है और नमक हमेशा आप पहले टेस्ट करके देखना है पानी में कितना नमक है, क्योंकि chakli बनने के बाद जो है chakli ज़्यादा खारी हो जाती है, इसलिए नमक थोड़ा संभल के ही डालना है।
अभी बाकी मसाले जो है हम इसमें डाल देंगे। अजवाइन जो है हाथ में ऐसे मसल के हमें उसमें डाल देनी है। सौंफ पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, सफ़ेद तिल। और आधा चम्मच हींग पाउडर डाल देंगे और अच्छी तरह से इसे अभी हम मिक्स कर लेंगे। एक अच्छी उबाल आने देंगे पानी को, यानी ये सब चीज़ें जो है गर्म पानी में हमारे पक जाएंगे। और मैं जब chakli बनाती हूँ तो मोइन के लिए मैं यहाँ पे बटर डालती हूँ। तो ये एक बड़ा चम्मच जो है बटर, ये ऐसा गाढ़ा होना चाहिए। ये बटर जो है इसमें पानी में हम गर्म पानी में डाल देंगे और बटर को अच्छी तरह से गर्म पानी में हम मेल्ट होने के लिए रख देंगे। ये देखिए धीरे धीरे बटर भी हमारा मेल्ट चुका हो चुका है। और बटर के वजह से एक टेस्ट तो आती है chakli को, लेकिन खस्ता हमारी ये chakli बनती है। अभी गैस की फ्लेम को हमें ऑफ़ कर देना है और जो आटा हमने लिया है 3 cup, ये आटे को हमें ये गर्म पानी में डाल देना है और धीरे-धीरे हमें अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेना है। पानी के साथ में पूरा आटा हमारा ये मिक्स हो जाना चाहिए। ये देखिए पानी और आटे का जो नाप है हमारा एकदम परफेक्ट है। आटा भी हमारा देखिए एकदम परफेक्ट ये आटा बना है हमारा। ये देखिए ज़्यादा पानी नहीं, कम पानी नहीं, आटा भी हमारा परफेक्ट है। और ये देखिए ये छोटा आटे का गोला मैंने लिया है, बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है। ये परफेक्ट आटा हमारा ये बना है chakli बनाने के लिए। अभी ये आटे को हमें 5-10 मिनट तक ढक के रखना है और जो बाफ है, स्टीम है, उसमें ये आटा हमारा 5-10 मिनट तक हमारा ये पक जाएगा। ये देखिए ये आटा हमारा अभी पक चुका है। अभी ये आटे को हमें एक परात में निकाल लेना है, जिसे हम अभी गूंद लेंगे। और ये आटा जो है हमारा अभी गरम-गरम है, तब तक ही हमें इसे गूंद लेना है।
और ये गर्म है इसलिए एक ग्लास नहीं तो आप कटोरी ले सकते हैं, उसको थोड़ा सा ये ऑयल ऐसे लगा लेंगे। और आटे को जो है ग्लास से हम अच्छी तरह से हम ऐसे दबा दबा के गूंद लेंगे। जब तक ये गर्म है तब तक ग्लास से हम इसे गूंद लेंगे। अभी हाथ से हमें अच्छी तरह से आटे को गूंद लेना है। हाथ को थोड़ा हम गीला कर लेंगे, ये ठंडा पानी है। और ऐसे हाथ से हम अभी अच्छी तरह से आटे को जो है गूंद लेंगे। ज़्यादा पानी नहीं लगाना है, नहीं तो आटा हमारा जो है, आटा पतला हमारा हो सकता है, इसलिए थोड़ा थोड़ा ही पानी लगाना है। ये देखिए, ये आटा हमारा तैयार हो चुका है chakli बनाने के लिए। और आटा जब तक गर्म है तभी हमें chakli बना लेने हैं। तो ये आटे के ऐसे हमें छोटे-छोटे ऐसे लंबे-लंबे ऐसे पोर्शन बना लेने हैं। यानी जो हमने chakli का मशीन लिया है ये बना के हम एक बर्तन में रख देंगे और ढक के रख देंगे, यानी ये गर्म ही रहेगा और ये सूख सूखेगा नहीं हमारा आटा। ऐसे बर्तन में हम रख देंगे, ये तो आप कैसरोल में भी रख सकते हैं। और ढक के ये गर्म ही रहेगा। और जो अभी हमारा chakli का मशीन है उसको ऑलरेडी हमने रेडी करके रखा था, उसमें ये जो आटा हमने गूंदा है वो हम डाल देंगे। और ये पूरा पैक हमें डाल देना है chakli के मशीन में। हवा बिल्कुल भी नहीं चाहिए उसमें, नहीं तो chakli हमारी टूट सकती है। अच्छी तरह से इसे पैक कर लेंगे। और chakli जो है अभी हम एक प्लेट में अभी हम बना लेंगे। और धीरे धीरे हाथ ऐसे घुमा के chakli बना लेंगे। ज़्यादा ऊंचे हाइट पे नहीं लेना है मशीन को, नहीं तो धार जो है chakli की टूट सकती है। ये देखिए कितनी अच्छी ये हमारी chakli बनी है। आपको जैसे चाहिए छोटे बड़े चॉइस के हिसाब से आप chakli बना सकते हैं। मैं तो छोटी ही बनाती हूँ। ये देखिए ये हमारी chakli बनके रेडी हो गई है। और chakli फ्राई करने से पहले chakli को थोड़ी देर के लिए सूखने के लिए रख देना है और फिर फ्राई कर लेंगे। इससे क्या होता है कि chakli जो है हमारी बिल्कुल भी टूटती नहीं है। नाप से तो हमने सब चीज़ें लिए ही है। अभी ऑयल को मैंने गरम करने को रख दिया था। थोड़ा सा आटा इसमें हम डाल देंगे ऑयल चेक करने के लिए। तो ये आटा जो है ये ऊपर आ चुका है। और गैस की फ्लेम को अभी हमें मीडियम पे रखनी है। और एक आसान तरीका है, ये ऐसे कलछे से एक एक chakli उठा के गरम तेल में हम डाल देंगे फ्राई करने के लिए। और पहले एक दो मिनट chakli को हाथ लगाना नहीं है तेल में, ये तो chakli टूट सकती है। जब तक ये एक साइड से पकती नहीं तब तक इसे हाथ लगाना नहीं है। ये बबल्स जो अभी आ रहे हैं इसके ऊपर, धीरे धीरे ये बबल्स कम होने के बाद ही chakli को हमें पलटा लेना है। आपके कढ़ाई में जितने आएंगे उतने chakli आप डाल सकते हैं फ्राई करने के लिए, लेकिन ज़्यादा chakli नहीं डालनी है, थोड़ी जगह उसको भी चाहिए फ्राई होने के लिए। ये देखिए बबल्स भी अभी धीरे धीरे हमारे ये कम हो चुके हैं। अभी chakli को हम पलटा लेंगे। दोनों साइड से अच्छी तरह से अलट पलट करके chakli को हम अच्छी तरह से crispy ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, थोड़े पहले ही हमें chakli को निकाल लेना है। और chakli रेडी हो गई है, कैसे समझ में आता है अपने को कि बबल्स तो कम हो जाते हैं, लेकिन chakli भी जो है हमारी ऊपर तैरने लगती है। अभी ये देखिए ये chakli हमारी अभी ये रेडी हो चुकी है और अभी इसे हम निकाल लेंगे। एक पाँच दस मिनट तो भी लगती है chakli को पकने के लिए। और chakli को निकाल लेंगे क्योंकि कुकिंग का जो प्रोसेस है ये चालू ही रहता है निकालने के बाद भी। ये देखिए सब chakli हमारी ये देखिए ये ऊपर आ चुकी है, बबल्स भी कम हो चुके हैं, ब्राउन भी हो गए हैं। और ट्रेडिशनली जो है पहले ये तार के ऊपर, एक लोहे के तार के ऊपर ये ऐसे chakli को निकालते थे, जैसे जलेबी को निकालते हैं वैसे ही मैंने ये, मेरे पास बारबेक्यू के स्टिक्स है तो उसके ऊपर मैंने ये सब chakli को निकाल लिए हैं। यानी ऑयल जो है पूरा उसका ड्रेन हो जाता है। हम बटर पेपर पे, टिश्यू पेपर पे निकाल लेते हैं, लेकिन ऑयल पूरा निकलता नहीं है, वैसे की वैसे ही ऑयल रहता है उसमें। और ये ऐसे बर्तन के ऊपर ये इसको रख देना चाहिए। ये देखिए ये पूरा तेल chakli से ये निकल चुका है नीचे के बर्तन में। तो ये chakli जो है हमारी बिल्कुल भी ऑयली होती नहीं है, पूरा तेल इसका निकल जाता है। तो ये सब chakli अभी हम फ्राई कर लेंगे। ये देखिए कितने ये crispy ब्राउन करारे कांटेदार हमारी ये chakli बनी है। और ये तेल देखिए, ये इतना ऑयल हमारा सब ये निकल चुका है chakli में से। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी आज की recipe खस्ता करारी कांटेदार दिवाली स्पेशल chakli रेडी है हमारी। ये बिल्कुल भी ऑयली बनी नहीं है। ये देखिए टिश्यू पेपर में मैं आपको दिखाती हूँ। और ये कितना खस्ता बनी है ये, ये देखिए एकदम खस्ता ये अपनी ये chakli बनी है।
ये देखिए फ्रेंड्स, कितने ये करारी, खस्ता, कांटेदार, कम तेल वाली ये अपनी chakli बनी है। कितनी ये सुंदर chakli अपनी लग रही है, बिल्कुल भी तेल नहीं है इसमें। तो फ्रेंड्स, ये आज की हमारी recipe जो है chakli की आपको कैसे लगी आप ज़रूर कमेंट कीजिएगा। और आप भी ये आसान recipe जो है chakli की दिवाली के वक्त आप बना के देखिएगा। इस recipe को लाइक, शेयर, कमेंट कीजिएगा।